हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर गलती से हैकर ने आपके अकाउंट को हैक कर लिया है और उसने अपना आईडी वहां पर लिंक कर दिया है तो आप Unlink कैसे करेंगे। देखो, आपके पास ऑप्शन तो कई सारे हैं, लेकिन PUBG मोबाइल में एक बहुत ही कमाल का फीचर आया, वह भी मैं आपको बताने वाला हूं। अगर वह फीचर BGMI में आ जाए तो भाई मतलब मज़ा सा आ जाएगा। वैसे आना चाहिए यार, PUBG मोबाइल का सारा BGMI कॉपी कर रहा है, सारा कुछ कॉपी कर रहा है, अपडेट से लेके आउटफिट तक, तो यह फीचर भी कॉपी करना चाहिए। तो अगर कॉपी कर लेता है तो भाई हैकर हमारे आईडी को हैक नहीं कर पाएगा। कैसे, मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं BGMI की, क्योंकि मुझे बहुत सारे डीएम आए, मुझे व्हाट्सएप पे बहुत सारे स्क्रीनशॉट भी लोग भेज रहे हैं कि सर हैकर ने मेरे आईडी को हैक कर लिया। और यह ज़्यादातर फेसबुक यूजर के साथ में होता है, या तो किसी लड़की के बहकावे में, मतलब इंस्टा वाली लड़की के बहकावे में आ गए, आपने अपना जीमेल उमेल सब दे दिया है और आपका हैक हो गया, ठीक है, ऐसा होता है ना। तो वहाँ पर वो क्या करेगा, देखो जो आपका जीमेल है उसे तो हैक कर सकता है या नहीं कर सकता, वो तो बात दूर की है, लेकिन वहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर यहाँ पर फेसबुक के अलावा वो अपना जीमेल या फिर ट्विटर यहाँ पर लॉगिन कर देगा, यानी दूसरा सोशल मीडिया अकाउंट लॉगिन कर देगा, जिसके बाद में आप परेशान हो जाएंगे। और कई सारे लोग मुझे यही मैसेज कर रहे हैं कि सर मुझे Unlink करना है, मेरा फेसबुक के अलावा उसने अपना ट्विटर लिंक कर दिया। आपने देखा होगा कई बार आपके दोस्त ही आपके साथ गद्दारी कर देते हैं। तो ऐसे केस में आप कैसे Unlink करेंगे मैं आपको बताता हूँ। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने दो सोशल मीडिया अकाउंट लिंक करके रखा है। तो अगर मैं Unlink अकाउंट पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशन है। आप देख सकते हैं, पहला बात, अगर आप Unlink करना चाहते हैं तो आपके आईडी में दो सोशल मीडिया अकाउंट लिंक होना चाहिए, जो भी आप Unlink करना चाहते हैं, ठीक है। प्लस पांचवा पॉइंट आप देख लीजिए, अगर आप Unlink करते, बाय the way अगर हम यस करके Unlink करते हैं तो मान लो कि अगर हम यहाँ से जीमेल को Unlink करना चाहते हैं, जी वाला, फेसबुक नहीं, जीमेल को Unlink करना चाहते हैं, हमने Unlink कर दिया है, तो सात दिन तक आपको जीमेल से लॉगिन नहीं करना है आईडी को। अगर आपने लॉगिन कर लिया तो भाई Unlink नहीं होगा, तो सात दिन का टाइम है। तो ऐसे केस में मान लो अगर हैकर ने अपना ट्विटर या जीमेल यहाँ पर लॉगिन कर दिया तो आप Unlink करते हैं, Unlink करने के बाद डेफिनेटली वह लॉगिन करेगा, जैसे लॉगिन करेगा आप Unlink नहीं कर पाओगे। तो PUBG मोबाइल में तो काफ़ी कमाल का ऑप्शन है, लेकिन एक ऑप्शन आपके पास और है। आपको क्या करना, आपको अपनी आईडी सात दिन के लिए बैन करवानी है। बैन मीन्स कि आपको पैरेलल स्पेस में आपको अपने आईडी को, मतलब PUBG मोबाइल को दो जगह ओपन करना है। इस तरह से अगर आप ओपन करते हैं तो सात दिन के लिए बैन लग सकता है, सात दिन के लिए, महीनों के लिए, कभी-कभी परमानेंट भी लग सकता है। तो भाई यह रिस्क आप उठा सकते हैं, ठीक है। या तो आप किसी हैकर के साथ खेलेंगे, मतलब कुछ एंटी करेंगे तभी जाके आपकी आईडी बैन होगी। जब आपकी आईडी सात दिन तक वह लॉगिन नहीं कर पाएगा तो वह <laughs> भाई Unlink हो जाएगा, ठीक है, हट जाएगा। देखो BGMI वालों के लिए ऑप्शन है, लेकिन PUBG mobile में काफ़ी कमाल का ऑप्शन आया है। चलिए मैं आपको बताता हूँ क्या है। ओके, सो आप देख सकते हैं कि मैं PUBG mobile में आ चुका हूँ। तो जैसे हम Unlink पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर PUBG mobile BGMI का सेम टू सेम फीचर है, लेकिन BGMI में एक ही फीचर है, PUBG mobile में दूसरा फीचर क्विक Unlink वाला फीचर ऐड कर दिया गया है, आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमको कुछ टर्म एंड कंडीशन को फॉलो करना है। फॉलो मीन्स कि मतलब अगर आप असली ओनर हैं, देखो PUBG mobile पूछ रहा है अगर आप असली ओनर हैं तो आप साबित कीजिए। जैसे आप साबित करेंगे जो हैकर का सोशल मीडिया अकाउंट लिंक हुआ वह Unlink हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक क्विक Unlink का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर व्यू डिटेल है और you do not need to wait seven day to unlink, यानी आपको सात दिन का वेट नहीं करना, आप उसके पहले ही क्विक बहुत ही जल्दी Unlink कर पाएंगे। तो आपको व्यू डिटेल पर क्लिक करना है। तो जैसे आप व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे आपको तीन कंडीशन यहाँ पर शो करेगी, तो आपको तीनों कंडीशन को फॉलो करना है। पहला, आपने जिस ईमेल आईडी से, जिस फेसबुक से, जिस ट्विटर से आपने पहले गेम को बनाया था, लॉगिन करते समय आपने जिस सोशल मीडिया अकाउंट का लिंक किया था, उसी सोशल मीडिया अकाउंट से आपको यहाँ पर आना है अगर आप क्विक Unlink करना चाहते हैं। पहली कंडीशन है। तो जाहिर सी बात है अगर आप ओनर हैं तो आपके पास रहेगा रहेगा तो आपको उसी फेसबुक से, उसी जीमेल आईडी से, उसी ट्विटर से लॉगिन होना है, ना कि आ, मतलब जिसको आप Unlink करना चाहते हैं, ठीक है। तो आपको उसी सोशल मीडिया अकाउंट से यहाँ पर आना है। जैसे आप आएंगे पहला कंडीशन आपका कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा कंडीशन है करंट डिवाइस से, जिस डिवाइस से आप कुछ दिन से मतलब कल परसों से आप लॉग इन लॉग आउट हो रहे हैं, गेम खेल रहे हैं, उसी डिवाइस से आपको आना है। अगर आप किसी दूसरे डिवाइस से आएंगे तो यह दूसरा कंडीशन कंप्लीट नहीं होगा। तो आपको सेम टू सेम उसी डिवाइस से, कल आपने खेला था, परसों खेला था, नरसों खेला था, लॉग आउट किया था, लॉग इन किया था, तो आपको उसी डिवाइस से यहाँ पर आना है, मतलब गेम में आना है। और आप जैसे आएंगे यह भी कंडीशन कंप्लीट हो जाएगी, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर दो कंडीशन कंप्लीट हो गई है। अब जो तीसरा कंडीशन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑल लिंकेड प्लेटफॉर्म, यानी जो ऑल लिंकेड प्लेटफॉर्म है, अगर आपने फेसबुक से किया है, ट्विटर से किया है, तो आपको दोनों सोशल मीडिया अकाउंट से एक एक बार लॉगिन होना है, ठीक है, एक एक बार लॉगिन होना है। तो जाहिर सी बात है कि यह तो काफ़ी आसान है, यह तो हो ही जाएगा। तो दोनों से जैसे आप लॉगिन होंगे आपका तीसरा जो कंडीशन है वह कंप्लीट हो जाएगा। जैसे तीसरा कम कंप्लीट हो जाएगा फिर आप एक सोशल मीडिया अकाउंट को क्विक Unlink कर सकते हैं। तो यह फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा PUBG mobile का। भाई जैसे BGMI सब चीज़ कॉपी कर रहा है, इसे भी कॉपी कर लेना यार, काफ़ी अच्छा फीचर है। तो आपको यह फीचर कैसा लगा और क्या आपको समझ में आया कि नहीं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे लग रहा है कि कुछ लोग हैं आप में से जिनको समझ में नहीं आया। कमेंट करके ज़रूर बताना यार, मैं आपको और एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा अगर समझ में नहीं आया होगा। सो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।